हेलो, मेरा नाम Prachita है और इस वीडियो में हम Silly Mistakes को अवॉइड करने की स्ट्रेटजी और मैं अपने 3 घंटे 20 मिनट कैसे यूटिलाइज़ करती थी इस चीज़ को शेयर करूंगी। Silly Mistakes को अवॉइड करने के लिए ज़रूरी है कंसंट्रेशन और प्रैक्टिस। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस करेंगे उतने ही ज़्यादा Silly Mistakes को हम पकड़ सकेंगे कि या इस टाइप के क्वेश्चंस में इन टाइप की गलतियाँ हो सकती हैं। तो हमें कई सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी चाहिए और फिर उनसे जो Silly Mistakes हैं हमें वो या तो लिख लेनी चाहिए या फिर उन्हें ध्यान में रखना चाहिए कि वो अगली बार कभी रिपीट ना हो। और एग्ज़ाम करते टाइम पे कंसंट्रेशन बहुत ज़रूरी है, जिससे Silly Mistakes को हम बहुत मिनिमाइज़ कर सकते हैं। क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ के, सॉल्व करते टाइम उस कैलकुलेशंस पे ध्यान दे के, फॉर्मूले पे ध्यान दे के, कोई कांस्टेंट की वैल्यू गलत नहीं रख दी है, और ये इन सब चीज़ों पे ध्यान दे के हम Silly Mistakes को अवॉइड कर सकते हैं। और मैंने मेरे 3 घंटे 20 मिनट कैसे यूटिलाइज़ किए, मैं पेपर को 2 राउंड्स में करती थी। फर्स्ट राउंड के अंदर जो क्वेश्चंस मुझसे आसानी से हो जाते थे वो, और कुछ क्वेश्चंस जिनमें मैं अटक जाती थी या मुझे याद नहीं आ रहे हैं या फिर जिनका आंसर नहीं निकल रहा होता था, उनको मैं सेकंड राउंड में करती थी। जैसे कोई क्वेश्चन है जिसके बारे में मैं श्योर नहीं हूँ तो मैं उसको एक बार के लिए छोड़ देती थी कि एक बार जब वापस अपन पूरा पेपर करने के बाद इसके बारे में ढंग से सोच सकते हैं। मेरा पेपर लगभग 1 घंटे पहले ख़त्म हो जाता था, तो फिर बाद में इनफ टाइम मिल जाता था उस क्वेश्चन के बारे में सोचने के लिए। उसके बाद जब मैंने सारे क्वेश्चंस कर लिए होते थे फिर मैं OMR भरती थी और जो सेक्शन मुझे ट्रिकी लगता था उसके आंसर्स एक बार फिर से चेक कर लेती थी। यही मेरी स्ट्रेटजी रहती थी। तो आप भी इस स्ट्रेटजी को फॉलो कर सकते हैं या फिर अपनी खुद की स्ट्रेटजी बना सकते हैं।